सुप्रभात प्यारे बच्चों, हिंदी की कक्षा में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। बच्चों, आज हम करेंगे पेज नंबर सिक्सटी थ्री, वर्णों की पहचान। ओके बेटा, सबसे पहला वर्ण है ग। ग गाय, ग गमला, ग गाजर, ग गधा। ओके, कौन सा वर्ण है ये? ग। कौन, कैसी साउंड होती है इसकी? ध्यान से सुनेंगे, आपको भी ऐसे ही बोलना है। ग। ग गाय, आप सभी ने गाय देखी है ना? ग गमला, आप सभी के घर गमला भी होगा। ग गाजर, आपने गाजर खाई है। ग गधा। ओके, ग से ये सभी शब्द बनते हैं। इन चित्रों को पहचान कर आपको इनको पढ़ना है, क्योंकि आपको ये शब्द पढ़ने तो आएंगे नहीं, लेकिन आपको ऐसे बोलना है। ग गाय, ग गमला, ग गाजर, ग गधा। ओके, अगला वर्ण देखेंगे म। ये क्या कौन सा था बेटा? ग म। ग नहीं बोलना आपको, मैं नहीं बोलना, जैसे मैम बोल रही हैं वैसे ही बोलना है। ग म। म मटर, मटर की सब्जी आपने खाई होगी। म मगर, मगरमच्छ को हम मगर भी कहते हैं। ओके, म मगर। म मछली, आपने मछली जल की रानी की कविता लर्न की थी ना। म मछली। म मोर, हमारा राष्ट्रीय पक्षी मोर। ओके, म मटर, म मगर, म मछली, म मोर। और हमारा आखिरी वर्ण है भ। भय नहीं बोलना बेटा, कुछ बच्चे भय बोलते हैं, मैं बोलते हैं, ग। ध्यान से सुनेंगे मैम कैसे बोल रही हैं। ग म भ। भ भालू, कौन सा पशु है ये? भालू। भ भालू। भ भगत। भ भवन, ये भवन है। भ भिंडी, भिंडी की सब्जी आप सभी ने खाई है, है ना। भ भालू, भ भगत, भ भवन, भ भिंडी। आपको ऐसे ना पेज नंबर सिक्सटी थ्री पढ़ना है, वर्णों की पहचान करनी है। और ऐसे जैसे मैंने two two three three times आपको ऐसा पढ़ाया है ना, वर्णों की पहचान करवाई है और उसी से बनते हुए शब्द भी रीड करवाए हैं। आपको ऐसे चित्र देखकर वर्ण से जो भी ये शब्द बनते हैं वो आपको ऐसे ही पढ़ने हैं, जैसे मैम ने पढ़ाए। Okay, page number sixty three.
ओके बच्चों, आप सभी ने अभी 63 पेज नंबर पर मेरे साथ रीडिंग की। अब आपको, आप मुझे बताएँगे, आप सभी ने कल पेज नंबर 61 तक अपना कार्य, अभ्यास कार्य कर लिया है ना? बेटा, आज आपको पेज नंबर 62 भी करना है। यही वर्ण लिखने हैं जो हमने कल लिखे थे। प पतंग, श षटकोण, फ फल, ट टब, ठ ठेला, ढ ढक्कन, द दर्जी, दरवाज़ा और अण खाली। ठीक है बेटा, जैसे 61 किया था, ऐसे ही आपको 62 भी करना है। और अब मैंने आपको पेज नंबर 63 पर वर्णों की पहचान करवाई है तो आपको ये पेज नंबर पढ़ना है। अब आप आएँगे पेज नंबर 64 पर। यहाँ यही वर्ण आपको लिखने हैं। यहाँ हमने पढ़े थे, यहाँ हमको क्या करना है? लिखना है। ओके, फिर से देखो बेटा, बिंदु पर पेंसिल रखो। पहला वर्ण कौन सा है? ग गाय, ग गमला, ग गाजर, ग गधा। ओके, अब देखो कैसे बनाएँगे हम ग, ध्यान से देखेंगे। आपको पहले बिंदु पर पेंसिल रखनी है, फिर आपको स्टैंडिंग लाइन बनानी है छोटी सी। ओके, फिर वहाँ से आपको छोटी सी slanting line, then sleeping line. Okay, ध्यान से देखेंगे, standing line, slanting line, sleeping line, और उसके बाद उसके साथ स्टैंडिंग लाइन। ऐसे हमारा क्या बनेगा? ग। फिर आपको इसको पढ़ना है, ग गमला। फिर से देखेंगे, स्टैंडिंग लाइन, पहले छोटी स्टैंडिंग लाइन, स्लांटिंग लाइन, फिर लाइन के ऊपर स्लीपिंग लाइन और उसके साथ स्टैंडिंग लाइन। ओके, जैसे हमने अण में भी स्टैंडिंग लाइन बनाई थी, ऐसे ही। फिर से देखेंगे, ग गाय, ग गमला, ग गाजर, ग गधा। ओके, ऐसे बोल बोल कर लिखना है आपको, ग वर्ण बनाना है। अब हम आएँगे म वर्ण पर। ठीक है, कौन सा वर्ण है ये? म। म मटर। फिर देखेंगे कैसे बनाएँगे। फिर से बिंदु पर पेंसिल रखेंगे, स्टैंडिंग लाइन बनाएँगे, उसके बाद स्लांटिंग लाइन, फिर स्लीपिंग लाइन। बेटा ये ग भी बन गया ना, आपको स्लीपिंग लाइन को थोड़ा लंबा करना है, फिर स्टैंडिंग लाइन बनानी है। ओके, और उसके ऊपर स्लीपिंग लाइन। म मटर। ध्यान से देखेंगे बेटा, इसमें भी पहले आपका ग बनेगा, ठीक है, उसके बाद म बनेगा। म मछली, म मगर, म मगर, म मोर, म मोर। ठीक है, इसमें आपको पहले ग बनाना आ जाएगा तो आपको म बनाना आ जाएगा। अब हमारा आखिरी वर्ण कौन सा है? भ। भ भालू, भ भगत, भ भवन, भ भिंडी। इसमें भी आपको कैसे बनाना है? पहले आपको क्या बनाना है? छोटा सा सर्कल बनाना है, ठीक है। फिर आपको म बनाना है और शिरोरेखा लगानी है। भ भालू। ओके बेटा, ध्यान से देखेंगे। पहले आपको क्या बनाना है? भ भालू। बेटा भ थोड़ा ध्यान से बनाएंगे। आपको पहले छोटा सा सर्कल बनाना है, फिर ग और म की तरह बनाना है और शिरोरेखा आपको आगे तक नहीं लेके जानी। देखो ग पर भी स्लीपिंग लाइन कंप्लीट लगाई गई है, पूरी लगाई हुई ना शिरोरेखा, म पर भी, लेकिन भ पर देखेंगे अ की तरह लगाई हुई है पीछे, बस इस स्टैंडिंग लाइन पर। इस बात का आपको ध्यान रखना है, आपको इस स्टैंडिंग लाइन पर छोटी सी शिरोरेखा लगानी है, आगे तक नहीं लेके जानी, ठीक है। क्या बन गया ये? भ भालू, भ भगत, भ भवन, भ भवन और भ भिंडी, भ भिंडी, ठीक है। आपको ग बनाना आ जाएगा, म बनाना आ जाएगा, लेकिन बेटा भ में थोड़ी परेशानी आएगी। आपको ध्यान से बनाना है, अच्छे से बनाना है, डरना नहीं है कि ये हमसे नहीं बनना, ठीक है। आप कोशिश करोगी तो बनेगी, कोशिश करते रहो, आपको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करोगे ना, बहुत अच्छे से बनाना आएगा, ठीक है बेटा। तो क्या है ये? ग गाय, ग गमला, ग गाजर, ग गधा, म मटर, म मगर, म मछली, म मोर, भ भालू, भ भगत, भ भवन, भ भिंडी। तो बच्चों आज हमने इन वर्णों की पहचान की और इनको बनाना सीखा। पेज नंबर 64 पर तो आपको ये लिखित कार्य करना है, कक्षा कार्य भी, अभ्यास कार्य भी। लेकिन बेटा पेज नंबर 63 पर भी आपको इन वर्णों की पहचान यानी रीड करना है, पढ़ना है आपको, जैसे मैम ने पढ़ना सिखाया है आपको। और आपका पेज नंबर 62 भी करना है आपको। ये वाले वर्ण आपको यहाँ लिखने हैं, कक्षा कार्य भी, अभ्यास कार्य भी। प्यारे बच्चों, आज का आपका अभ्यास कार्य है हिंदी का पेज नंबर 62।
और पेज नंबर 64 पर आपको लिखना और पढ़ना है और पेज नंबर 63 की आपको रीडिंग करनी है। ओके बच्चों, मैं आशा करती हूँ आप सभी को हिंदी का कार्य समझ आया होगा। आपको सुंदर सुंदर राइटिंग में अपना अभ्यास कार्य करना है और मैम को व्हाट्सएप करनी है आपके अभ्यास कार्य की फ़ोटो। ओके बच्चों तो बच्चों, मैं आशा करती हूँ आप सभी को हिंदी का कार्य समझ आया होगा। धन्यवाद।